Hello and welcome back to my another video. उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ठीक होंगे। मेरे से लड़के बहुत पूछ रहे थे कि यहाँ पे लिविंग कॉस्ट कितना होता है, कितना एक्सपेंसिव है Malta, कितना हम मनी save कर सकते हैं। तो सारी जो जो वीडियो होगी इसी टॉपिक पे होगी, Living cost in Malta कितना है, ठीक है। रूम रेंट हो गया, ट्रांसपोर्टेशन हो गया, आपका फूड हो गया, ये सारा कुछ मैं इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ। सबसे पहले तो आपको मेरे चैनल पे स्वागत करता हूँ मैं आपको, एंड जो मेरे चैनल पर नए हैं वो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि मेरी आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। And follow me on Instagram kamal kunwar 2009। आपके जितने भी क्वेश्चंस होंगे आपको मैं रिप्लाई कर दूंगा जब भी आप मुझे टेक्स्ट करोगे। सबसे पहले तो मैं आपसे बात करूंगा कि यहाँ पे रहने का जो रूम रेंट होता है सिंगल बंदे के लिए, अगर वो शेयरिंग पे रह रहा है तो, अगर आप एक बेड है, एक रूम है, अगर आपको शेयरिंग पे ले रहे हो तो 150 से लेके 200 के बीच बीच में आपको पड़ जाएगा। अगर आपने पर्सनल रूम लेना है तो 250 से लेके 300 के बीच में पड़ जाएगा। ये डिपेंड करता है कि आपका एरिया कौन सा है, ठीक है। अगर आप तो हाई फाई एरिया में रह रहे हो, जैसे सेंट जूलियन हो गया, जो जहाँ पे वलेता हो गया, ये टूरिस्ट डेस्टिनेशन बहुत है, ठीक है। अगर वहाँ पे अगर आप रहते हो तो आपको थोड़ा महंगा भी पड़ सकता है कंपेयर टू अदर प्लेस। और <clears throat> फूड का बता दूं मैं, अगर आप तो मान के चलो कि 2 या 3 लड़के हो या 4 लड़के हो, अगर आप खाना एक साथ खा रहे हो मेस के साथ, है ना, मिल बांट के अगर बना रहे हो, तो फिर आपका खर्चा हो जाता है कम, सेवेंटी टू एट्टी रुपीज़ आपके लग जाते हैं, एट्टी यूरोस लग जाते हैं। अगर आप अकेले खा रहे हो तो 100 मान के चलो 100 आपका लग ही जाएगा। और क्योंकि जो बंदा अकेला खा रहा हो तो it mean इसका मतलब ये है कि वो डेली तो नहीं बनाने वाला वो खाना, कभी बाहर से भी खा लेगा कुछ ना कुछ, क्योंकि अकेला बंदा पता ही है फिर वो थोड़ा सा वो आ, सुस्ती मार जाता है, वो कहता है कि छोड़ पर आज बाहर खा लेते हैं। अगर 3-4 लड़के एक साथ में हैं तो फिर वो मिल बांट के फिर काम हो जाता है, तो फिर ऐसे अच्छा भी रहता है। और रूम का जैसे मैं अभी रह रहा हूँ यहाँ पे मेरा है 150 है मेरा रूम का, तो बिजली का, वाटर का, यहाँ पे सारा जैसे जो बिल आता है 2 महीने बाद आता है, कहीं जगह में 3 महीने भी है, मैंने देखा कि 3 महीने बाद भी बिल आ रहे हैं, बिल आ रहे हैं। लेकिन गैस तो आपको 15 यूरो का गैस होता है, वो तो डलवाना ही पड़ेगा, जैसे ख़त्म हो जाएगा। तो वो जितने भी बंदे घर पे रह रहे होंगे वो सभी में वो डिवाइड हो जाता है वो गैस, चाहे महीने में 2 गैस लगे चाहे 3 गैस लगे, तो कर कर आके ये सारा कुछ आपका ऐड हो जाता है। तो आप रफली अब अगर मान के चलो 180 है तो कभी आपका 190 भी आ सकता है, क्योंकि बिल तो हर महीने तो आने वाला नहीं है। जब बिल आएगा उस दिन आपका जो रेंट होगा उस दिन बढ़ेगा आपका। और <clears throat> ये हो गया। उसके अलावा आपका जो ट्रांसपोर्टेशन है Malta में क्या है कि यहाँ पे जो ट्रांसपोर्टेशन की जो सुविधा है वो सिर्फ सिर्फ बसेस हैं। अगर आपको ने अगर कहीं जल्दी जाना है तो फिर वो है टैक्सी, जो कि आपको बहुत महंगा पड़ जाएगा।
ठीक है, बस में क्या है कि जब भी आप यहाँ आते हो Malta में, सबसे पहले आपने यही करना है, अगर आप चाहे आप डिलीवरी में के लिए क्यों ना आ रहे हो, क्योंकि यहाँ के आपको कभी मेडिकल के लिए, कंपनी के लिए बहुत आपको जाना पड़ेगा। तो आपने क्या करना है, यहाँ आते सबसे पहले आपने अपना बस कार्ड अप्लाई करना है। ऑनलाइन अप्लाई हो जाता है, पासपोर्ट की डिटेल वगैरह सारी फिलअप करनी होती है, दैट्स इट. उसके अलावा आपके फिर विद इन सेवन डेज आपका जो बस कार्ड है आपके घर पे डिस्पैच हो जाएगा। तो आपने यही सबसे पहले काम करना है, क्योंकि अगर आप ऑफलाइन अगर आप करते हो, वलेता में इनका ऑफिस है, वहाँ जाके करते हो तो डेढ़ महीना लग जाता है, वो बहुत ज़्यादा टाइम हो, हो जाता है फिर आपका। अगर आपने बस में ट्रैवल नहीं करना है, मतलब कार्ड नहीं यूज़ करना है, क्योंकि जो कार्ड है वो सेवनटीन टू एटीन यूरो आपका आ जाता है बस कार्ड, और उस बस कार्ड से एक बार आपने इन्वेस्टमेंट किया, उसके बाद जब तक आप Malta में आ वही यूज़ कर सकते हो, कोई कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि उसका रिचार्ज वगैरह डलवाना होता नहीं, एक बार बन के आता है। जैसे जो दुबई से लोग आ रहे होते हैं उनको वहाँ पे तो जो बस कार्ड है आपको तो पैसे डल, डलवाना पड़ता है, जैसे खर्च खत्म हो गया, चाहे दस यूरो दस दिरहम हो गया, बीस दिरहम हो गया, वो ख़त्म हो गया, फिर से रिचार्ज करना पड़ जाएगा आपको। लेकिन यहाँ पे वो सिस्टम नहीं है, एक बार बस कार्ड बनेगा फिर फ्री है वो। अगर आप चाहते हो कि नहीं यार मैं तो शॉर्ट टर्म के लिए हूँ, एक या दो बार ही मुझे बस का सफ़र करना है, तो फिर बस के अंदर टिकट की सुविधा होती है, दो यूरो की टिकट लगती है, उसकी जो वैलिडिटी होती है दो घंटे की होती है। उस दो घंटे में आप तीन चार बसें चेंज कर सकते हो, उससे ज़्यादा नहीं कर सकते। अगर पकड़े गए तो सीधा फ़ाइन होता है। किसी भी जो बंदे जब नए जब यहाँ आते हैं, गलती क्या करते हैं कि वो <clears throat> किसी और का बस कार्ड यूज़ कर लेते हैं, उनके रूममेट हैं जी, पहले से लड़के रह रहे पुराने हैं, उनका बस कार्ड यूज़ कर लेते हैं। अगर वो बस कार्ड यूज़ करते समय अगर यहाँ पे जो ट्रांसपोर्टेशन अथॉरिटी अगर उन्होंने पकड़ लिया तो बहुत चक्कर में पड़ जाएगा आपका। किसी और का बस कार्ड यूज़ करने का मतलब है वन फिफ्टी यूरो आपने फेक फाइन पे करना है। बिना टिकट के अगर आपने ट्रैवल किया तो पचास यूरो फाइन होगा। इसमें रेट कम ज़्यादा हो सकता है <clears throat> लेकिन यहाँ पे जो बस ड्राइवर होगा, जब आप बस में एंट्री करोगे तो बस ड्राइवर आपको ये नहीं बोलने वाला कि भाई टिकट ले लो, नहीं बोलेगा आपको। बिना टिकट भी अंदर जाओ, बैठ जाओ, अगर पकड़े गए तो सीधा फाइन है। तो मेक श्योर कि आप जब आओ तो टिकट ये टिकट लो या फिर आप बस कार्ड का अरेंज करो, बस कार्ड बनवा लो। तो ये हो गया। और सैलरी कितनी होती है यहाँ पे? आठ सौ बेसिक सैलरी होती है, ठीक है। उसके अलावा फोर्टी आवर्स की ड्यूटी होती है। अगर आपको ओवर टाइम मिल रहा है ग्यारह घंटे या बारह घंटे तो उसके आपका रेट बढ़ जाएगा। अगर मान के चलो कि फोर्टी आवर आपको जो जॉब दे रहे हैं वो पाँच या छः रुपये के हिसाब से है, तो जब ओवर टाइम देते हैं तो रेट एक यूरो और बढ़ा देते हैं फिर वो, जब भी आपको ओवर टाइम देंगे। अगर आपको वीकली में जैसे ऑफ डे, जैसे संडे को ऑफ डे या सैटरडे को ऑफ डे है, अगर उस दिन आपको बुलाया तो वो जो रेट होता है वो डबल हो जाता है, मतलब पाँच है तो सीधा दस हो जाएगा। सभी कंपनी नहीं करती हैं, कुछ कुछ कंपनी है, बस मोस्टली कंपनी यही करती हैं। तो आप कितना रफली आप save kar sakte हो। कई लोग होते हैं पीने के बहुत शौकीन होते हैं, यहाँ पे मैंने ऐसे बंदे देखे हैं जो बहुत ज़्यादा पीते हैं और डेली ड्रिंक करते हैं वो, जिसका पाँच से सात यूरो वो इसी में उड़ा देते हैं वो। अगर आप अगर आप ऐसा नहीं करते तो फिर आप अच्छा save kar sakte हो, क्योंकि ये टैक्स टैक्सेबल कंट्री है, ठीक है। जो भी आप सैलरी आपकी आएगी वो टैक्स पे आएगी, सारा कुछ टैक्स काट के आएगा। तो ये तो है नहीं, दुबई नहीं है कि हाँ भाई आपकी सैलरी जो आएगी पूरी की पूरी आएगी, टैक्स नहीं कटेगा। यहाँ पे सारा सारा टैक्स काट के आपके आप, आपके हाथ में मिलेगी। <clears throat> तो बहुत सारे को ये भी होती है कि पैसे कैसे हम भेजें। वेस्टर्न यूनियन से अगर पैसा भेजते हो इंडिया तो आपको बहुत एक्सपेंसिव पड़ जाता है। आपने क्या करना होता है, रेवोल्यूट का अकाउंट बना लेना होता है। रेवोल्यूट के अकाउंट से जब आप भी आप इंडिया पैसा भेजोगे तो वन फिफ्टी यूरो आपके डिडक्ट होते हैं। मतलब अगर आपने जो भी, अगर चार सौ यूरो अगर मोटा मोटा अगर आपने घर भेजना है तो उसमें वन फिफ्टी यूरो आप ऐड कर लो, वन पॉइंट फिफ्टी मतलब डेढ़ यूरो आप इसमें ऐड कर लो, इतना आपका चार्ज लगेगा, जो कि ज़्यादा नहीं है। और यही है सारी इन्फॉर्मेशन मुझे लगता है मैंने दे दी आपको, जो आपका यहाँ पे रूम रेंट हो गया, खर्चा। और हाँ, जो लोग कपल होते हैं, बहुत सारे होते हैं जो कपल्स आए होते हैं, ठीक है, उनके लिए स्टूडियो फ्लैट सबसे बेस्ट होता है, जो कि साढ़े तीन सौ से लेके चार सौ के बीच में मिल जाता है। अगर आप चाहते हो कि नई स्टूडियो फ्लैट नहीं मिल रहा है या एक्सपेंसिव है, तो फिर जो फ्लैट होता है जहाँ पे तीन चार रूम होते हैं, तो आप उसमें आप सेपरेट रूम ले सकते हो आपकी, क्योंकि आप दो बेड होंगे या सिंगल बेड होगा तो आपका गुजारा हो जाएगा उससे। वो तीन सौ तक पड़ जाता है आपको, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, ये डिपेंड करता है कि कौन सा एरिया है। तो ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। शेयर कर देना एंड like कर देना। Thank you so much.